आज का चमत्कार सुनने से पहले आइए जानें आज का अम्मा भगवान का सूत्र। चमत्कार जीवन को एक बिल्कुल नया अर्थ प्रदान करता है। चेन्नई, भारत से मैं वीना सुधाकर हूँ। मेरे पति आर सुधाकर मधुमेह के रोगी हैं। वह हर तीन महीने संपूर्ण शरीर की जाँच कराते हैं। इस साल के शुरू में हमने जाना कि उनके दाहिने फेफड़े में गांठ है। ये गांठ कैंसर के कारण थी या नहीं, ये जानने के लिए बायोप्सी की की गई। शुक्र है कैंसर नहीं था। अब सवाल ये था कि इस गांठ का कारण क्या था। इसी बीच डॉक्टरों ने उनकी दवाइयाँ शुरू कर दी, जो हमने एक महीने बाद लेनी छोड़ दी। हम सीटी स्कैन और एक्सरे के लिए फिर गए। अब उस गांठ के बिल्कुल बराबर उससे भी बड़ी गांठ हो गई थी। सारे ज़रूरी टेस्ट करने के बाद डॉक्टर ने परामर्श दिया कि अब दवा नौ महीने तक खानी पड़ेगी। दवा खाते खाते तीन महीने हो चुके थे। करीब दो महीने पहले एक भक्त ने किसी और बात के लिए हमको श्री अम्मा भगवान से परिचित कराया और प्रार्थना करने के लिए कहा। हम लोग नेमम गए और वहाँ तीन दिन रुके और पूजा और प्रार्थनाएँ की। हम लोगों को सत्यलोक में नवरात्रि हवन में भाग लेने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। हम लोग नियमित रूप से चेन्नई के एक सत्संग केंद्र में आयोजित सत्संग में तीन हफ्ते तक भाग लेते रहे। हमको श्री अम्मा भगवान की शिक्षाओं और दीक्षा की शक्ति का आभास हुआ, क्योंकि हमने स्वयं इसका अनुभव किया। श्री अम्मा भगवान से हमारा बंधन बहुत दृढ़ हो गया था। श्री अम्मा भगवान को पूर्ण समर्पण करने का आंतरिक बोध हुआ। जब हम तीन महीने बाद जाँच के लिए गए तो डॉक्टर ने हमसे एक्सरे करने के लिए कहा। श्री अम्मा भगवान के अनुग्रह से गांठ का कोई नामो निशान नहीं था। डॉक्टर को विश्वास नहीं हो रहा था, पर उसने इस सुखद घटनाक्रम की सराहना की। धर्म में आने के दो महीने के अंदर ही इतना शक्तिशाली चमत्कार। उन सबको सहृदय आभार जिन्होंने हमारा परिचय इस परम आनंद और अद्भुत चमत्कारों की जादुई दुनिया से कराया।
हमारे साथ हर मिनट होने के लिए धन्यवाद श्री अम्मा भगवान।